हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel aspirants RJ05 में। और आज हम बात करने वाले हैं महासागर और महाद्वीप के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे चट्टानों के बारे में, जो कि इसमें तीन प्रकार की बताई गई हैं। एक है आग्नेय चट्टान, दूसरी अवसादी, तीसरी रूपांतरित चट्टानें, ठीक है। आग्नेय चट्टानें क्या होती हैं? जब मैग्मा यानी कि लावा निकलता है और वो जम जाता है, ठंडा हो जाता है, तो उससे जो चट्टान बनती है उसको हम आग्नेय चट्टान कहते हैं, ठीक है। इसके दो प्रकार होते हैं, एक होती है अंतर्वेदी आग्नेय चट्टान यानी कि अंदर जमता है, और बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान जिसमें बाहर की ओर लावा जमता है, ठीक है। फिर आती है आपकी अवसादी चट्टान है, जिसको हम सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं, ठीक है। तलछट टूटते हैं और परिवहित होते हैं और जमा हो जाते हैं। जब पानी बहता है तो तलछट होते हैं, मतलब जब पानी के तल से कुछ जैसे आपके सेडिमेंट जैसे <clears throat> बह के आते हैं पानी के साथ और उनकी परत जमा हो जाती है, ठीक है। और ये परतों व स्तरों में मौजूद होते हैं। तलछटी में संघनन होता है जिसे हम लिथिफैक्शन कहते हैं। इसमें जीवाश्म पाए जाते हैं, ठीक है। इसके कौन कौन से प्रकार हैं? यांत्रिक रूप से निर्मित होती है एक तो जैसे कि बलुआ पत्थर हो गया आपका, चूना पत्थर हो गया, सैल हो गया आपके, ठीक है। और जैविक रूप से निर्मित होती है जैसे आपकी चाक हो गया, चूना पत्थर हो गया, कोयला हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी रासायनिक रूप से निर्मित होने वाली, जैसे चूना पत्थर हो गया आपका, हेलाइट हो गया, ये आपकी रासायनिक रूप से निर्मित होने वाली चट्टानें हैं, ठीक है। लास्ट है आपकी रूपांतरित चट्टान, जिसको हम मेटाफॉर मेटामॉर्फिक कहते हैं। इसमें मूल चट्टानों के भीतर सामग्री के पुनः क्रिस्टलीकरण तथा पुनर्गठित द्वारा निर्मित होता है। इसका आग्नेय प्लस अवसादी चट्टानों को मिलाकर इसको बनाया जाता है। इसके इसमें दबाव, आयतन और तापमान का बड़ा रोल रहता है। इसके दो प्रकार हैं, ऊष्मा और डायनामिक, थर्मल और डायनामिक। इसमें अचानक तापमान के परिवर्तन से बनता है और किसी भी रासायनिक परिवर्तन से बनती है चट्टानें, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे हम सेल्फ रॉक साइकिल के बारे में। इसमें क्या होता है कि इग्नियस जो होता है वो सेडिमेंट्री के रूप में कन्वर्ट होता है, सेडिमेंट्री आपके मेटामॉर्फिक में, फिर मेटामॉर्फिक आपके इग्नियस में। तो यही आपका जो साइकिल है वो चलता रहता है रॉक्स के अंदर, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट बात करेंगे हम ज्वालामुखी से पहले हम कर लेते हैं, चलो ज्वालामुखी की कर लेते हैं, उसके बाद हम महासागर देखेंगे। पहले ज्वालामुखी देख लेते हैं। ज्वालामुखी को के चार भाग होते हैं। एक तो होता है सिएंडर, एक होता है कंपोजिट, एक होता है कवच, एक होता है आपका कोल्डेरा, ठीक है। मिश्रित में आपके सबसे चिपचिपा भाग होता है जिसको हम लावा कहते हैं। ये कम चिपचिपा लावा होता है और इसमें सबसे विस्फोटक वाला अपने आप ढह जाता है। ये आपका काफ़ी खतरनाक होता है ये ज्वालामुखी, ठीक है। तो ये था ज्वालामुखी। अब हम पढ़ेंगे महासागरों के बारे में।
महासागरों के बारे में देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम minor relief feature atoll sea mount. Next है आपके पेट्रोलियम एक्सट्रैक्ट से जो महासागर बनते हैं, जैसे कि ये पूरा महासागर है, इसमें नीचे नीचे जाओगे तो आपको सी माउंट मिलेगा, एफ सेल हिल मिलेंगी, आपको गोयट मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है created due to diversion plate boundary, यानी कि जो आपके कॉन्टिनेंटल प्लेट है उनके जो डाइवर्जन से जो महासागर बनता है, ठीक है। तो longest and largest landform on earth है मेड जो अटलांटिक रेंज में आपकी जो रेंज है अटलांटिक, वो सबसे लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट लैंडफॉर्म है पूरे अर्थ पर। The age of oceanic rocks increase as you move away from the mid ocean, ठीक है। जैसे ही आप मिड ओशियन से दूर जाओगे तो आपकी जो एज ऑफ ओशियन रॉक्स है वो इंक्रीज होगी, ठीक है। Ocean has more relief features than continent, more diversity, यहाँ मोर डाइवर्सिटी मिलेगी आपको। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं महाद्वीपों के बारे में। तो सबसे पहले पढ़ते हैं महाद्वीप के विस्थापन के बारे में, ठीक है। तो इसमें महाद्वीप विस्थापन में यानी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट में पढ़ेंगे। 1962 में अल्फ्रेड वेनेगर द्वारा इसको दिया गया, वेगेनर द्वारा। ज्वारीय बल एवं ध्रुवीय पलायन बल के कारण इनका निर्माण होता है, यानी कि ये विस्थापन करते हैं। संवहन कोशिकाओं के विकास के कारण इनका विस्थापन होता है। इसके प्रमाण, इसके एविडेंस कहाँ मिल, किसने किसने दिए? जिग्स ऑफ फिट ने दिए, जीवाश्म भंडार और प्लेसर जमा इसके प्रमाण हैं, एविडेंस हैं। मरियाना गर्त सबसे गहरा गर्त है, जिसको हम चैलेंजर डीप भी कहते हैं। और क्षेत्रफल के अनुसार घटते हुए क्रम में महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है ये आपका एशिया, दूसरा आपका अफ्रीका, तीसरा आपका उत्तरी अमेरिका, चौथा आपका दक्षिणी अमेरिका, पांचवा आपका अंटार्कटिका, छठा यूरोप और सातवां है ऑस्ट्रेलिया। ये आपके महाद्वीप के क्रम हैं। जनसंख्या के अनुसार महाद्वीप का क्रम सबसे बड़ा है आपका एशिया, फिर अफ्रीका, फिर यूरोप, फिर आपका उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिणी अमेरिका, फिर ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका में नामात्र लोग पाए जाते हैं, यहाँ केवल साइंटिस्ट रिसर्च करने जाते हैं, बाकी इसमें कोई पॉपुलेशन नहीं पाई जाती है। काफ़ी ठंडा है क्योंकि यहाँ माइनस डेढ़ सौ तक आपका वो तापमान रहता है, ठीक है। महासागर का क्रम देखेंगे कि सबसे बड़ा महासागर है आपका प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक महासागर, फिर हिंद महासागर, फिर दक्षिण अटलांटिक, फिर आर्कटिक महासागर, ठीक है। सबसे व्यस्त जो महासागर है वो अटलांटिक महासागर है और सबसे गहरा महासागर वो आपका प्रशांत महासागर है। ये आपके महाद्वीप और महासागर के बारे में कुछ चीज़ें देखी। फिर हम नेक्स्ट पढ़ेंगे प्रवाल के बारे में, कोरल्स के बारे में। इनको समुद्री जीव, जिन्हें समुद्र के वर्षावन के नाम से भी जाना जाता है। जैक जक्साथेल शैवाल के साथ सहजीवी संबंध में मौजूद होते हैं, कॉलोनी में मौजूद होते हैं। अनुकूल इनकी परिस्थितियाँ होती हैं, खारा पानी, मीठे पानी में भी जीवित जीवित नहीं रह सकते ये, मीठे पानी में जीवित नहीं रहते भाई साहब, केवल एक खारे पानी में जीवित रहते हैं। सूरज की रोशनी चाहिए इनको, साफ पानी और तापमान तीस से पैंतीस डिग्री के बीच में। और ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया सबसे बड़ा आपका प्रवाल पाया जाता है, ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में। फिर आता आपका कोरल ब्लीचिंग यानी कि प्रवाल विरंजन। जब पानी बहुत गर्म होता है तो मूंग मूंगे अपने ऊतक में रहने वाले शैवाल को बाहर निकाल देता है, जिससे मूंगे पूरी तरह सफ़ेद हो जाते हैं, ठीक है, इसे हम प्रवाल विरंजन कहते हैं। सो गाइस ये थे आपके कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट महासागर और महाद्वीप से रिलेटेड, जिसको हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम आपको ऐसी ही मोर इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। टाटा बाय बाय दोस्तों।